नमस्कार दर्शकों, मैं दीपेंद्र सिंह यादव जय बजरंगबली यानी JBB film studio Kota YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम आपको एक ऐसे मंदिर के बारे में बताएंगे जहां पर लोग लकवे की बीमारी के इलाज के लिए जाते हैं। हम बात कर रहे हैं गोपालपुरा गांव में स्थित गोपालपुरा Mataji की। गोपालपुरा मंदिर के बारे में पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबाना ना भूलें। पिछले वीडियो में हमने आपको सांद्री के सगत जी के चमत्कारों के बारे में बताया था। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। आज हम आपको एक ऐसे मंदिर के बारे में बताएंगे जो लकवे की बीमारी के इलाज के लिए प्रसिद्ध है। हम बात कर रहे हैं गोपालपुरा गांव में स्थित गोपालपुरा Mataji की, जिन्हें बिजासण माता के नाम से भी जाना जाता है। मंदिर के बारे में पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें। गोपालपुरा Mataji का मंदिर कोटा झालावाड़ रोड पर मंडाना कस्बे और दरा के बीच में हाईवे पर स्थित है। हाईवे पर ही गोपालपुरा गांव का बोर्ड लगा हुआ है। Mataji का मंदिर मेन हाईवे पर पड़ने की वजह से यहाँ पर बस और दूसरी परिवहन की सुविधाएं आसानी से उपलब्ध हो जाती हैं। ये जो सामने रास्ता दिखाई दे रहा है वो हाईवे से मंदिर तक जाता है। हम शनिवार के दिन यहाँ पर आए हैं और जैसा कि हम देख रहे हैं कि जो लकवे से ग्रसित मरीज है उनके परिजन उनको Mataji के दरबार में हाजिरी लगाने के लिए ले जा रहे हैं और ये रास्ता गोपालपुरा Mataji के मंदिर तक जाता है। अब हम आपको मंदिर लेकर चलते हैं और Mataji के दर्शन कराते हैं और Mataji के मंदिर से संबंधित पूरी जानकारी देते हैं। गोपालपुरा Mataji को हम राजराजेश्वरी और बीजासण माता के नाम से भी जानते हैं। Mataji के मंदिर में Mataji की दो प्रतिमाएं स्थापित हैं। ये जो पहली प्रतिमा है इनकी बीजासण माता के रूप में पूजा करी जाती है और ये जो दूसरी प्रतिमा है इनकी कंकाली के रूप में पूजा करी जाती है और पास में Bheru ji भी विराजमान है। इस मंदिर पर Mataji की दोनों प्रतिमाएं स्वयं प्रकट हुई हैं। Mataji के मंदिर में एक बड़ा हवन कुंड स्थित है जिसमें भक्त नारियल और धूप चढ़ाते हैं। अगर आप Mataji के स्थान पर जाना चाहते हैं तो हमने आपकी सुविधा के लिए गूगल मैप का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, जिससे आपको वहां पहुंचने में सुविधा रहेगी। Mataji के मंदिर के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए हम मंदिर के पंडित जी से बात करते हैं।
पुजारी जी से बात करते हैं, उनसे जानकारी लेते हैं यहाँ क्या क्या होता है।
नमस्कार जी, आपका नाम?
राजेश
कब से हैं आप यहाँ पे?
15-20 साल हो गया।
ये महामाई का दरबार कब से सजा हुआ है यहाँ पे?
सजा गुणा वर्ष हो गए तो
कुछ अंदाज़ा?
हो गया 300-400 साल पुराना हो गया।
यहाँ कोई विशेष दिन पूजा होती है कि डेली ऐसा ही रहता है?
शनिवार रविवार, शनिवार नाइट में आओ, रविवार सुबह आरती ले 9 बजे की चल जाओ।
यहाँ पे जैसे शनिवार को कोई आता है तो उसके बाद उसे क्या करना पड़ता है?
है ना, रात में आरती ले लो और परिक्रमा लगा लो Mataji की ओर कहीं, और बस सुबह 4 बजे आरती लेके चल जाओ।
कितने परिक्रमा लगानी पड़ती है?
5 लगा लो, 7 लगा लो,
और जैसे उसको कब तक आना पड़ता है?
इच्छा अनुसार ये तो।
और मतलब यहाँ किस किस चीज़ का मतलब काम होता है, मतलब जैसे कि किस किस बीमारी का यहाँ पे निवारण होता है?
बीमारी का हो जाए तो कैंसर भी मटकी, लकवा की मटक है, सभी बीमारी अगर मन मन आत्मा दिल का विश्वास करना तो सब होती।
तो मतलब जैसा कोई एक विशेष हो, जैसे कि लकवा है, कैंसर है, ऐसा कुछ है कि भाई परमानेंट तो इलाज उस चीज़ का यहाँ पे है, ऐसा कुछ है?
परमानेंट इलाज तो लकवा कोई से
लकवे, जैसे लकवे के मरीज़ आते हैं तो आए दरबार में तो उन्हें क्या करना पड़ता है फिर यहाँ के?
बाबू दिखा लो, परिक्रमा लगा लो, काला डोरा ला के काला डोरा बांध लो, तेल की शीशी ले आओ, मालिश कर लो, और कहीं ना करना, बस परिक्रमा लगा लो, आरती ले लो, आरती टाइम
पूजा में क्या क्या चढ़ता है यहाँ पे?
वही नारियल प्रसाद।
यहाँ इतना चमत्कार है कि इतना सब करने से ही सब कुछ वो ठीक हो जाता है।
सबसे बढ़िया तो मन आत्मा साफ होनी जाओ, सब कुछ हो जाए, आत्मा साफ रहो तो यहाँ कान का कोई भी नहीं करनी पड़े, बस यहाँ तो Mataji विश्वास कराओ, सब काम हो जाए।
चलिए ठीक है, धन्यवाद।
ये जो बावड़ी है Mataji के मंदिर के पास स्थित है। यहाँ पर जिंद बाबा निवास करते हैं। गोपालपुरा मंदिर के बारे में पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें। Mataji के बारे में ऐसी मान्यता है कि यहाँ पर लकवे से ग्रसित लोगों को लकवे की बीमारी से मुक्ति मिल जाती है। इसके लिए उन्हें अपनी श्रद्धा अनुसार 2 शनिवार, 5 शनिवार, 7 शनिवार तक आना होता है। अधिकतर लोग यहाँ पे 7 शनिवार के लिए आते हैं और यहाँ पर शनिवार शाम की और रविवार सुबह की आरती में सम्मिलित होते हैं। उसके पश्चात Mataji की परिक्रमा लगाते हैं, फिर अपने घर की ओर प्रस्थान करते हैं। मंदिर के प्रांगण में रोगी और भक्त ठहरे हुए हैं जो सुबह की आरती तक यहाँ रुकेंगे और रविवार सुबह की आरती में सम्मिलित होने के बाद यहाँ से प्रस्थान करेंगे।
आइए अब हम आपको भक्तों से बात कराते हैं कि वह Mataji के मंदिर किस परेशानी की वजह से आए हैं और यहाँ हाजिरी लगाने पर उनको क्या लाभ हुआ है।
जी आपका नाम?
ताराचंद।
आप कहाँ से हैं?
दिगोज से।
आप कैसे आए यहाँ पे?
Mataji ने ये लक्का की शिकायत होगी जो माता रानी का आया।
किसने बताया था आपको यहाँ का?
यहाँ का तो मैं प्रॉब्लम भी जाना चाहे जो यहाँ आने पड़े मैं कहता है, क्योंकि मैं आज को ना मरता है, बहुत पुराना आऊँ जो मैं यहाँ।
तो आप Mataji को लेके आए तो कब हुआ इन्हें लकवा?
एक तय हो गया आज 20-22 दिन हो गया आज।
तो आप यहाँ कितने दिन बाद लेके आए थे इन्हें?
8 दिन बाद में
8 हॉस्पिटल से लेके आए थे।
हॉस्पिटल से 8 दिन बाद में लेके आया।
कितनी बार हो गए आपको यहाँ आए हुए?
यहाँ आया मरता है 13-14 दिन हो गया।
तो आप इन्हें प्रॉपर यहीं लेके रुके हुए हैं कि हर शनिवार को आते हैं?
हाँ। नहीं, यहाँ पे रूम है तो लेके यहाँ पे बैठा हूँ, इसको यही ठीक कर जाएगी जो लेके जाऊँगा।
तो आपको 14 दिन हो गए यहाँ आए हुए, तो आपको लगता है कि इन्हें कुछ आराम है?
आराम मिला इसको।
कितना आराम है?
आराम, बहुत आराम मिल गया इसको। वहाँ तो आंखें नहीं खुली थी इसकी, यहाँ आते तो आंखें खुल गई, नलची निकल गई इसकी, और नाक में नलची थी वो भी निकाल पे की आते हैं। और इसको थोड़ा बहुत चाय पानी भी मुंडा की तरफ दे रहे, पहले तो नलची में से रचोई थी, और अब तो मुंडा में से दे रहे।
आपको विश्वास है ये यहाँ से ठीक होके जाएगी?
बहुत बहुत लपक के विश्वास है माता रानी का।
तो आप इन्हें जब ये हॉस्पिटल में एडमिट थी तो डॉक्टरों ने इनके लिए क्या कहा?
डॉक्टर ने बोला कि यहाँ कोई इलाज नहीं है, कि इसको घर पे ले जाओ, सेवा करो। जब मैं घर से उठा के लाया, जब मैंने बोला, मैंने कहा यहाँ नहीं लेके आऊँगा, हॉस्पिटल में जो इलाज होगा जो हो जाएगा, बाकी माता रानी के पहुँचा देना, जो भी करेगी जो वही करेगी, इसका जो भी निर्णय करेगी वो करेगी खुद।
तो उन्होंने ये बोला कि आप इनकी सेवा करो बस।
डॉक्टर ने बोल दिया कि सेवा करोगे।
तो दोस्तों डॉक्टर ने कहा था सेवा करो, यही इन्हें Mataji के दरबार में लाए और आज कह रहे हैं कि 14 दिन हुए इन्हें यहाँ पे आए हुए, और आज ये कह रहे हैं कि इनकी Mataji की तबीयत बहुत कुछ सुधार है और ये बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगी।
Mataji के यहाँ ऐसा भी पाया जाता है कि लकवे की बीमारी से जो मरीज ज़्यादा ही ग्रसित होते हैं वह Mataji के यहाँ पर 7 दिन, 14 दिन, 21 दिन जो भी उनकी इच्छा होती है या वो ठीक होने तक Mataji के दरबार में ही रुकते हैं। गोपालपुरा मंदिर के बारे में पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें।
अब हम दूसरे मरीज श्रद्धालु के पास आपको लेके चलेंगे, पूछते हैं वो कहाँ से आए हैं और उन्हें क्या फ़र्क है यहाँ से। जी आपका नाम?
उमा शंकर।
कहाँ से हैं आप?
12 तेल फैक्ट्री।
यहाँ आप पहुँचे तो किसके द्वारा पहुँचे?
ये किसी मिलने वाले ने बताया था।
क्या बताया था?
उनके मिसेज को भी पैरालाइज का अटैक आ गया था, तो डॉक्टर ने तो हाथ खड़े कर देते। उसके बाद यहाँ पर 5 बार दुखाया, जिस बार तो ठीक हो गया।
आप किसको लेके आए हैं यहाँ?
मम्मी है अपनी।
कि Mataji को। अच्छा जी, इन्हें कब से हुआ है लकवा?
ये हो गया करीबन इनको 1 महीना हो गया।
आप यहाँ कब आए थे?
अभी ये दूसरा शनिवार है, तीसरा शनिवार अपना यहाँ पर। हाँ, बहुत आराम है पहले से भाई।
आपको कुछ फ़र्क दिखा है? कितना आराम है?
पहले राइट साइड काम नहीं कर रही थी, राइट साइड उठने लग गई। हाँ,
आपने यहाँ कुछ बोला रही बोली?
बुलारी बोल रखी है ना, यहाँ बहुत का बोल रखा है अपन ने यहाँ पर।
क्या बोला रही बोली? आपको लगता है कि यहाँ से ये बिल्कुल ठीक होकर जाएंगी?
बिल्कुल, इसमें कोई दोहराई वाली बात ही नहीं है।
तो ये हैं 12 से ही भैया, ये कह रहे हैं कि इनकी Mataji जो ये लेके आए हैं यहाँ महामाई के दरबार में, ये बिल्कुल ठीक होकर जाएंगी। भगवान इनकी Mataji को जल्दी ठीक करे। धन्यवाद। नमस्कार जी, आपका नाम?
मुकेश।
कहाँ से आए हैं आप?
12। हाँ
किसके साथ आए हैं आप? क्या हुआ इन्हें?
बताइए। बीमारी।
कौन सी बीमारी?
लका।
लकवे की बीमारी। कब से हुई इन्हें?
15 दिन।
आपको किसने बताया था यहाँ का?
हमारे गांव के।
क्या बताया था
वहाँ ले जाओ गोपालपुर है।
और क्या बोला?
और कुछ नहीं बोला।
तो आपको, आप कितनी बार से आ रहे हैं यहाँ?
मैं 5 बार हो गया।
5 बार हो गए आपको यहाँ आए हुए।
हाँ।
तो आपको कुछ फ़र्क दिखा?
फर्क दिखे,
कितना फ़र्क है?
फर्क पड़ता है, चाल बल लगे
जब आप इन्हें यहाँ लेके आए थे तब इनकी स्थिति कैसी थी
न चला ज़्यादा। हाँ।
और अभी?
अभी चल रहे हैं।
तो आपको लगता है ये जो चल रहे हैं ये माता की वजह से है?
हाँ।
कितनी बार बोला आपने यहाँ आने के लिए?
7 बार।
7 बार बोला। आपको लगता है 7 बार में ये चलने लगेंगे बिल्कुल? धन्यवाद।
Mataji के यहाँ ऐसा भी पाया जाता है कि लकवे की बीमारी से जो मरीज ज़्यादा ही ग्रसित होते हैं वह Mataji के यहाँ पर 7 दिन, 14 दिन, 21 दिन जो भी उनकी इच्छा होती है या वो ठीक होने तक Mataji के दरबार में ही रुकते हैं।
हाँ नमस्कार, मैं जगदीश कलवार गोपालपुरा माता के दर्शनों को आया हुआ हूँ। आइए हम अब आपको यहाँ कुछ यात्री बैठे हुए उनसे मिलवाते हैं। इस मंदिर के बारे में क्या जानकारी है आपकी?
इस मंदिर में मैं लगभग सन 1974-75 से आता हूँ। उस समय बिल्कुल एक कच्चा कमरा बना हुआ था और हालांकि श्रद्धालु तो कम आते थे, लेकिन काम जो पहले अभी हो रहा है वही काम पहले होता था। लखवा, किसी के आंखें नहीं है तो आंखें देती है माता, टिटनेस और भी अन्य तमाम प्रकार की बीमारियों का इलाज यहाँ होता है। जैसे किसी के केस चल रहा है, अगर माता पर उसको पूरा अटूट भरोसा है तो उसमें भी माता सफलता दिलाती है और ऐसा कईयों के साथ हुआ है।
और ज्यों ज्यों समय निकलता गया माता की प्रसिद्धि आसपास पूरे राजस्थान में, MP, Punjab, Haryana और हिमाचल प्रदेश, दिल्ली तक जब विख्यात हो गई माता तो बहुत ज़्यादा श्रद्धालु आने लग गए। और स्थिति ऐसी है, एक शनिवार को तो जब चद्दर में चारों कोने पकड़ के और मरीज को लाते हैं, दूसरे शनिवार को माता की कृपा से वो अपने आप परिक्रमा लगाता हुआ मिलता है। यहाँ केवल परिक्रमाएं लगाना और भभूति खाना, इससे ये इलाज होता है और किसी प्रकार का कोई ये नहीं है। जैसे शनिवार को तो यहाँ पे यात्री आते हैं, रात को रुकते हैं, सुबह 4 बजे मंगल आरती होती है। उसके बाद यात्रीगण जो पहले रात को रुकते थे वो तो चले जाते हैं, फिर दूसरे यात्रीगण जो आते हैं वो 9 बजे की आरती लेके वो अपने घर चले जाते हैं। और परिक्रमा 5 लगाओ, 7 लगाओ, इसमें कोई वो नहीं है। 21 किसी की श्रद्धा हो तो 21 लगाए।
जो माता रानी के भक्त हैं यहाँ बड़ी संख्या में विराजमान हैं, आए हुए हैं दूर दराज से। तो हमारे दूसरे भक्त हैं राम स्वरूप जी मीणा, इनसे भी हम बातचीत करना चाहेंगे। बताइए।
मैं रामस्वरूप मीणा फौजी सिंहपुरा का रहने वाला हूँ। मैं खुद मेरी मम्मी के पैरालाइज हो गई थी, तो उसको हमने कुछ नहीं किया, Mataji के दरबार में यहाँ जो है सुबह शाम आरती के टाइम लेके आते थे। और मेरी माँ को पूरा विश्वास था कि मैं वहीं ठीक होऊंगी। मैं कोटा रहता हूँ, लेकिन मैं वहाँ बुलाया तो वो वहाँ नहीं आई और यहाँ ही आके और मेरे को वहीं लेके चलो। सुबह शाम हम डेली बरसात के अंदर भी उसको यहाँ लाते थे। आज वो इस काबिल की खेत पर चल जाती है, खेत से घर चल जाती है, अभी बिल्कुल स्वस्थ है और 90-95 की एज है उसकी, अभी बिल्कुल रेडी है। तो Mataji के पूरा अगर विश्वास हो आदमी को तो उसका हर काम यहाँ सिद्ध होता है। पूरी आस्था के साथ आना चाहिए आदमी।
हमारे भक्तों का कहना है कि Mataji पर अगर विश्वास हो तो हर काम बहुत आसानी से हो जाता है, चाहे कितना ही दुख हो मनुष्य को, लेकिन यहाँ माता के दरबार में पहुँचने पर उसका समाधान हो जाता है। आइए हम और दूसरे लोगों से बातचीत करते हैं। बताएंगी क्या परेशानी है आपको?
हाँ जी, मेरे पति को चलने में बहुत प्रॉब्लम है। हमने यहाँ के लिए सुना था कि इस माता के दर्शन करने से पैरों में शक्ति आती है, वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। तो हम लोग भी यहाँ पर बड़ी दूर से दर्शन करने के लिए उनके आए। यहाँ उन्होंने हमें काला डोरा भी दिया है ताकि वो टांगों पे पहन सके और वो बिल्कुल ठीक होएंगे। ठीक होने के बाद आपको फिर से यहाँ दर्शन करने आना है। हमने उनके बहुत अच्छे से आदर से भाव से अपना सब कुछ न्यौछावर करके उनके दर्शन किए हैं और अपने पति को भी दर्शन करवाएं। और उसके दर्शन करने के बाद हमने मन्नत मानी है मन्नत मानी है कि हमारे पति जब ठीक हो जाएंगे हम यहाँ पर उनको लेकर आएंगे और उनका जो भी चढ़ावा है यहाँ चढ़ाएंगे। इसलिए माता रानी से वो है प्रार्थना कि वो हम सबको ठीक रखे और जो भी यहाँ आने वाले भक्त की मनोकामना पूर्ण करे।
कहाँ से आए हैं आप?
हम लोग श्योपुर MP से आए हैं
जी, मध्य प्रदेश से आए हैं। ये मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तरी भारत, न जाने कहाँ कहाँ से लोग यहाँ पर पहुँचते हैं। आइए हम और दूसरे एक और भक्त से बातचीत करते हैं। जी बताएं,
जय बिजासन माता की जय। भैया हम कोटा से आए हैं और काफ़ी नाम तो सुना है, मगर अब यहाँ देखने को भी मिला है। बहुत दूर दूर से सबके संकट दूर होते हैं, तो माता रानी सबकी मुराद पूरी करे।
कितनी बार आप यहाँ पर Mataji के दर्शनों को आए हैं?
हम तो फर्स्ट टाइम ही आए हैं, कोशिश पहली बार ही आए हैं।
पहली बार ही आए हैं अभी पहली,
हाँ जी,
पहली बार में Mataji के दर्शनों पे क्या क्या
मतलब बहुत मन को संतुष्टि मिली है उससे, हमको दर्शन करके और संतुष्टि मिली है और माँ पे विश्वास है कि वो बेड़ा पार करेगी।
बहुत अच्छी फीलिंग आई है।
हम।
माता रानी बेड़ा जरूर पार करेगी आपका, ऐसी हम भी कामना करते हैं।
की। गोपालपुरा मंदिर के बारे में पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें।
हम आए हैं गोपालपुरा Mataji, जो माता गोपालपुरा Mataji और बिजासन Mataji के नाम से प्रचलित हैं पूरे विश्व में, पूरे राजस्थान में। आज चलते हैं वहाँ के जो नागरिक हैं, वहाँ के जो वासी हैं, उनसे बात करते हैं। आप कब से हैं यहाँ पे?
पैदाइश ही यहीं की है
ये जो माता का मंदिर है, जो जिसे सब लोग गोपालपुरा माता कहते हैं, ये कब से है यहाँ पे?
हमारी, तो 2-3 पीढ़ी से देख रहे हैं हम।
तो जो 3 पीढ़ी से यहाँ पे है ये माता, तो यहाँ क्या क्या चीज़ प्रसिद्ध है, क्या होता है, कैसे होता है,
लकवे की बीमारी ज़्यादातर टिटेनस लकवे की बीमारी ठीक होती है बहुत ज़्यादा।
कहाँ कहाँ से लोग आते हैं यहाँ पे?
पूरे राजस्थान, MP, अपने कलकत्ता का तक आया था अपने यहाँ, बेंगलोर से भी आया था अपने यहाँ।
तो वो जो बेंगलोर से और कलकत्ता से आए थे, वो लोग कैसे आए थे, क्या हुआ था उनके साथ?
उसने भी कहीं ये कोटा हॉस्पिटल में आया होगा, वहाँ सुना होगा, डॉक्टरों ने भी यही कहा कि भाई आप गोपालपुरा जाओ Mataji के यहाँ रात ठीक हुआ हो।
जब वो यहाँ आए थे कंडीशन क्या थी उनकी, कैसे आए थे वो?
उसको चलना ही नहीं आता था। हाँ, रिक्शे में बैठ के आया था वो। यहाँ से भी फिर ट्रॉली लेकर उसको बिठा के लाए, वो यहाँ आया, रहा एक दिन, दूसरे दिन ही उसको आराम हो गया,
तो जब वो वहाँ यहाँ से वापस गए तो वो चल के गए।
चल के गया।
और अब हम हैं जिंद बाबा की बावड़ी पे। यहाँ पे जो यहाँ के वासी हैं उनसे पूछते हैं कि यहाँ क्या होता है, कैसे होता है, बाबा की इस बावड़ी के क्या चमत्कार हैं। एक यहाँ के और वासी हैं जो यहाँ मेरे सामने हैं, सत्यनारायण जी नाम है इनका। इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं कि क्या होता है, कैसे होता है यहाँ पे। जी नमस्कार, आप यहीं पे रहते हैं?
नमस्कार। हाँ, यहीं पर रहता हूँ मैं।
कितने सालों से?
पैदाइश मेरी यहीं से है।
ये जो माता का मंदिर है और ये बाबा की बावड़ी है, ये कब से है यहाँ पे?
ये जब से हमने जन्म लिया शुरू से हमने ये देखा है इसे कैसे ही।
यहाँ क्या होता है? माता कभी यहाँ दर्शावा देती है, यहाँ कभी माता किसी के शरीर में आती है, ऐसा कुछ होता है यहाँ पे?
भाई माता रानी का जो मंदिर है ये कई मतलब स्थापित की हुई मूर्ति नहीं है, स्वयं प्रकट मूर्त है ये। जो पीढ़ी से हमारे बड़े बुजुर्ग वो सारे कहते हुए आए हैं, ये स्वयं प्रकट मूर्त है। और यहाँ लकवे का इलाज हो रहा था, अंधापन का इलाज होता है, टिटनेस वगैरह का इलाज होता है। जो कोटा डॉक्टर के पास इलाज कराने जाते हैं लकवे के मामले में, वहाँ इलाज नहीं होता, वो फिर डॉक्टर स्वयं यहाँ भेजते हैं गोपालपुरा Mataji के लिए।
और जो ये बाबा की बावड़ी है, यहाँ पे क्या होता है?
बाबा की बावड़ी है, यहाँ भी जिंद बाबा का स्थान है, यहाँ पब्लिक दर्शन करने आती है। और माता रानी है वो भी शरीर में आती है। गोपालपुरा Mataji का जो स्थान है कोटा झालावाड़ रोड पे है, कोटा से 35 किलोमीटर दूर स्थापित है। यहाँ पे रोडवेज वैसे मिनी डोर वगैरह जो भी है माता रानी के नाम से कोई मना नहीं करता, सब बैठा था।
तो माता यहाँ किसी के शरीर में आती है?
यहाँ शरीर में भी आती है।
कितनी बार साल में कितनी बार आती है?
ये कोई पाबंदी नहीं है, जब उसकी इच्छा हो जब भी आती है।
मतलब ऐसा कुछ होता है कि जब ज़्यादा कष्ट पड़ता है तब आती है कि मतलब कोई बुलाए तो आ जाती है?
नहीं, वो स्वयं इच्छा के ऊपर बढ़ गया हो।
अच्छा।
कभी कोई काम हो या कोई ऐसा केस आ जाए तो स्वयं आ जाती है, फिर संभालती हो आगे।
अच्छा, जब वो आती हैं यहाँ संभालती हैं तो उसके बाद क्या होता है?
उसके बाद वो स्वयं पैरों पे चला देती है। जो अपंग आदमी आते हैं चार चार पाइप पे लेटा के लाते हैं, ऐसे आदमी ठीक किए उन्होंने।
यहाँ कुछ जैसे कि ऐसा कुछ होता है कि यहाँ जैसे कोई सवामनी होती हो या कोई रसोई होती हो यहाँ, या कोई ऐसा कुछ होता हो, कुछ स्पेशल कुछ होता हो यहाँ पे?
जिस व्यक्ति का काम होता है जो अपंगता से खड़ा हो जाता है, अपने पैरों पे चलता है, वो व्यक्ति फिर जो बोलारी बोल के जाते हैं, कोई सवामणी करता है, कोई बड़ी गोट भी करता है, ऐसी रसोइयाँ आए दिन होती रहती हैं।
ये जो आप देख रहे हैं ये मंदिर का बाजार है। यहाँ पर सारी सुविधाएं उपलब्ध हो जाती हैं। यात्रियों को जिस सामान की ज़रूरत होती है वो इस बाज़ार में आसानी से उपलब्ध हो जाती है। यहाँ पर रात रुकने के लिए धर्मशाला का भी प्रबंध है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, जिससे अधिक से अधिक लोग इसका लाभ उठा सकें। आगे लगातार नए नए चमत्कारिक स्थानों की वीडियो हमारे चैनल पर आती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहेगी।